Hello guys, my name is Deepmala and welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लेकर आई एक और नई वीडियो। वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो।
गाइस, आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं टेस्ट। ये मैं आपके लिए टेस्ट लेकर आई हूँ। टेस्ट वन है ये, Prectice test CTET के लिए, जिसमें हम cdp के क्वेश्चंस करेंगे। इसी तरह मैं आगे भी आपके लिए प्रैक्टिस टेस्ट लेकर आऊँगी और मॉडल पेपर्स वगैरह और जो प्रीवियस क्वेश्चंस होते हैं उन पर भी वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिए और अगर आप भी चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक बाल विकास की अवस्थाएँ हैं। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक बाल व्यवस्था सॉरी बाल विकास की अवस्थाएँ हैं। ए तीन, बी चार, सी पाँच या डी छः। तो फ्रेंड्स आप प्लीज़ बताइए कितनी अवस्थाएँ हैं, कितनी अवस्थाएँ दी हैं पियाजे ने? तो इन्होंने दी हैं चार अवस्थाएँ, जिनकी पहली अवस्था का नाम है संवेदीगामक अवस्था, जिसको सेंसरी मोटर स्टेज भी बोलते हैं, और दूसरी है इनकी पूर्व या प्राक संक्रियात्मक अवस्था, जिसको प्री ऑपरेशनल स्टेज बोलते हैं। तीसरी है इनकी कंक्रीट ऑपरेशनल यानी कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, और फोर्थ है इनकी फॉर्मल ऑपरेशनल यानी कि औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। I hope friends आपको समझ में आ गया होगा ये। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा बोबो डॉल। बोबो डॉल भी कई जगह लिखा होता है, कई जगह बेबी डॉल भी लिखा होता है और बॉबी डॉल भी लिखा होता है। तो इसमें मैंने बोबो डॉल ही लिखा है। बोबो डॉल स्टडीज़ प्रयोग किया था, इस पर किसने प्रयोग किया था? कहलर ने किया, ब्रूनर ने किया, थॉर्नडाइक ने या अल्बर्ट बंडूरा ने? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा डी, अल्बर्ट बंडूरा ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं? थॉर्नडाइक हैं, स्किनर हैं, स्पीयरमैन हैं या डी टर्मन हैं? तो राइट आंसर is Thorndike. इसके बहुकारक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं थॉर्नडाइक। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक मूल्यांकन का अर्थ क्या है? इसमें पूछा गया है व्यापक मूल्यांकन का अर्थ। तो अब ऑप्शन देखते हैं। ए है सभी विषयों का मूल्यांकन, बी है हमारा सह शैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन, सी है शैक्षिक एवं सह शैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन और डी है केवल शैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन। तो इसका राइट आंसर होगा शैक्षिक एवं सह शैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा, जब एक बालक असफल यानी कि फेल होता है तो इसका अर्थ है कि क्या अर्थ है इसका? ऑप्शन देखते हैं। ए, बालक पढ़ाई के योग्य नहीं है, बी, उत्तरों को सही प्रकार से याद नहीं किया गया था उसके द्वारा, सी है बालक को ट्यूशन पढ़नी चाहिए थी, या फिर डी है शिक्षण व्यवस्था फेल हुई है। तो फ्रेंड्स, हम किसी भी बच्चे को ये नहीं कह सकते कि वह मतलब वो फेल हो गया है तो उसका सीधा से सीधा उसके ऊपर नहीं कह सकते कि वो अपनी वजह से फेल हुआ है। उसके लिए हम पेपर में भी ये आएगा क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप प्लीज़ नोट कर लीजिए इसको। तो आंसर आप यही लगाएंगे, फोर्थ डी, शिक्षण व्यवस्था फेल हुई है। कभी बालक के ऊपर नहीं डालते हैं कि वो खुद फेल हुआ है, उसको कभी दोष नहीं देते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बालक को कम अनुभवी की संज्ञा किसने दी? कोहलर ने दी, सॉरी कोहलबर्ग ने दी, कोहलर ने दी, पियाजे ने दी या वाइगोत्स्की ने दी? तो right answer is Vygotsky. Right answer हमारा क्या होगा? वाइगोत्स्की। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 दिव्यांग बच्चों की निःशुल्क शिक्षा के अधिकारों को सुनिश्चित करता है। ऑप्शन देखते हैं। ए 6 से 18 तक के लिए, बी 3 से 18 वर्ष तक के लिए, या फिर या फिर सी 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए, या डी 6 से 22 वर्ष तक के बच्चों के लिए। फ्रेंड्स, आप ये तो जानते होंगे 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए ये अधिकार है, लेकिन जो दिव्यांग बच्चे हैं उनके लिए 6 से 14 वर्ष तक के लिए नहीं है, उनके लिए 4 वर्ष और आगे है। उनके लिए 6 से
राइट आंसर होगा ए, छः से अठारह वर्ष तक के लिए। तो ये आप याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। अगला क्वेश्चन है हमारा आठवां, पिछड़ा बालक है। तो पिछड़ा बालक हम किसको कहेंगे? पिछड़ा बालक हम किसको कहेंगे? ए, जिसके सीखने की गति धीमी है, या बी, जो समायोजन नहीं कर पाता है, या सी, जो मानसिक रूप से अस्वस्थ है, या डी, ये सभी। ये तीनों के तीनों ऑप्शन सही हैं। तो राइट आंसर हमारा इसका होगा ये सभी। फ्रेंड्स, अपना क्वेश्चन अगला देखते हैं, नवा क्वेश्चन, प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत में सबसे महत्वपूर्ण है। प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो सबसे महत्वपूर्ण है अभ्यास, प्रेरणा, लक्ष्य या समाजीकरण। तो राइट आंसर इज लक्ष्य। सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य है हमारा। लक्ष्य नहीं होगा तो हम किसी काम को कैसे पूरा करेंगे? कोई भी काम हम करते हैं तो एक लक्ष्य होता है ना कि हमें उस लक्ष्य तक पहुँच पहुँचना है और इसलिए हम उस काम को पूरा करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं और लास्ट क्वेश्चन, सीखने के नियम के प्रतिपादक हैं। सीखने के नियम के प्रतिपादक कौन हैं? थार्नडाइक हैं, स्किनर हैं, पियाजे हैं या कोहलर हैं? फ्रेंड्स बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? थार्नडाइक है, स्किनर है, पियाजे हैं या कोहलर हैं? तो सीखने के नियम के प्रतिपादक थार्नडाइक हैं। Right answer is A, Thorndike. Friends, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, क्वेश्चंस आपको पसंद आए हों, अच्छे लगे हों। और अगर आप इसी तरह और प्रैक्टिस करना चाहते हैं क्वेश्चंस की तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.